पंजाब के चंडीगढ़ से एक ट्रेन असम के Dibrugarh जा रही थी। ट्रेन का नाम Chandigarh-Dibrugarh Express है। ट्रेन 17 जुलाई को रात ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट पर रवाना हुई। इसकी शुरुआत चंडीगढ़ से हुई और ये अपने रास्ते पर थी। अगले दिन 18 जुलाई 2024 को ट्रेन Gonda जिले में दो रेलवे स्टेशनों Motiganj और Jhilahi रेलवे स्टेशन के बीच में थी। दोपहर करीब दो बजकर पैंतीस मिनट पर ट्रेन पटरी से उतर गई। कुल आठ डिब्बे पटरी से उतरे। ये चौंकाने वाला था। ट्रेन के पटरी से उतरने के बाद बच्चे, बुजुर्ग सभी मदद के लिए चिल्ला रहे थे। ये बहुत खतरनाक स्थिति थी और वे ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहे थे। पटरी से उतरने के बाद लोग दहशत में आ गए। कुछ लोग आपातकालीन निकास खिड़की से बाहर आए और दूसरों को भी ऐसा करने में मदद की। कुछ तो ट्रेनों के दरवाज़ों से भी बाहर आ गए। सभी ने एक दूसरे की मदद की। लोगों के ट्रेन से बाहर आने के बाद पटरियों के दोनों ओर पानी से भरे खेत थे। ये घुटनों तक गहरा था। लोगों को पानी के बीच से गुजरना पड़ा, जबकि कुछ लोग पटरियों पर ही बैठे रहे क्योंकि ट्रेन के पटरी से उतरने के बाद वे बेहद सदमे में थे। जोरदार विस्फोट से कई लोग सदमे में आ गए और यात्री परेशान हो गए। खबर फैलते ही बचावकर्मी तुरंत पहुंच गए। ये बेहद खतरनाक था क्योंकि कई यात्री फंस गए थे। इसका उद्देश्य सभी यात्रियों को बचाना था। NDRF और SDRF दोनों यात्रियों की मदद के लिए आए। उद्देश्य सभी को बचाना और यह सुनिश्चित करना था कि कोई हताहत ना हो। दुख की बात है कि चार लोग मृत पाए गए। कुछ लोग बुरी तरह घायल हो गए हैं तो कुछ को मामूली चोटें आई हैं। आनन फानन में सभी को अस्पताल ले जाया गया। ओह, ये सचमुच भयानक था। रेलवे अधिकारियों ने लोको पायलट से पूछताछ की कि ट्रेन के साथ क्या हुआ। लोको पायलट ने कहा, पटरी से उतरने से पहले उसने विस्फोट जैसी आवाज़ सुनी थी। उन्होंने बताया कि धमाके की आवाज़ के बाद ट्रेन पटरी से उतर गई। अधिकारियों को संदेह हुआ। यूपी पुलिस ने जब जांच की तो पता चला कि ऐसा कोई विस्फोट नहीं हुआ था। अभी ये साफ नहीं है कि क्या हुआ था। रेल मंत्रालय के अधिकारियों ने कहा कि तत्काल जांच की जाएगी क्योंकि वे कारण जानना चाहते हैं। ट्रेन के पटरी से उतरने और यात्रियों की मौत पर यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दुख जताया। उन्होंने कहा, घायलों को अस्पताल ले जाया गया है। मैं प्रभु श्री राम से घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की प्रार्थना करता हूँ।
जो कुछ हुआ उसके लिए मुझे सचमुच खेद है। रेल मंत्रालय ने कहा कि कारण जानने के लिए उच्च स्तरीय जांच की जाएगी। ऐसी कई घटनाएं पहले भी हो चुकी है, इसलिए कड़ी जांच कराई जाएगी। सरकार ने मृतक के परिवार को 10 लाख रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा की है। गंभीर चोट के लिए ढाई लाख रुपए और मामूली चोट वाले लोगों के लिए पचास हजार रुपए। विनाशकारी।